आज किसी बीडियों में बात करने वाले बेफिप्त समस्टर सोसोलोजी यानि की समासाफ्तर के प्रस्ण पत्र फष्ट के मोस्ट इंपार्टन कोईश्टर एंड एंसर के बारे में तो बीडियों बहुत ही महात्पूर्ण होने वाली तो बीडियों को पूरा जरूर देखते करेगा जिन बीडियों को सोसोलोजी फर्ष्ट पेपर का परिच्छा देनी है ठीक है तो चलिए आते को सबसे पहला महात्पूर्ण प्रस्ण है आप सभी के लिए आत्म हत्या की परभासा दीजिए यह प्रस्ण आपके लग हुत्रे देरी हुत्रे में ज्यादा तराता है और आएगा भी इस बात के मापको अंडर परसंट गरेंटे और भरोसा दिलाते क्योंकि कुछ कुछ कॉश्चिन कॉमन होते हैं कुछ जर्नली होते हैं जो हर पार रिपीट ही होते तो यह कुश्चिन उन्हीं में से एक है कि हमेसा आता इस बार भी आएगा चलिए जानते है के बारे में इस कोश्चिन के बारे में उसका उत्तरा पर लिख सकते हैं कि दूर्खीम के आत्म हत्या ग्रंथ का प्रकासन यानि की एक प्रमुख समासाफ्त्री हैं बिद्वान है जिनका नाम है दूर्खीम ठीक है इन्होंने एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम है आत्म हत्या इसका प्रकासन उसका हुआ है जो हुआ यह जो रिलीज हुआ था जब इन्हों पुस्तक टेकर लिखा था ठीक है उसके बाद मार्केट में पब्लिश किया है यह लोगों तक पहुंचाया जाए ठीक तो वह प्रकासन उसका हुआ है प्रकासन के मत्तब फिर से बता दे जैसे कि मालीज न्यूज पेपर आप लोगों को सुबा देखने को मिलता है तो वह रात भर जब इधर उधर की न्यूज मिलाके पूरा कंप्रेट किया जाता है उसके बाद मोर्डिंग में उसे लोगों तक पहुंचा आ जाता है तो उसी आठारासो सथावन में व्रकासन हुआ ठीक है इस ग्रंथ में दुरूखीम ने समास साफ्त्रिय द्रिश्टकोन का तथ्यात्मक प्रमाड प्रस्तुत करने का प्रत्न किया है इस चीज़ का तथ्यात्मक तथ्यात्मक मतलब हो गया फैक्ट वाली चीज़े उन चीज़ का प्रमाड यानि की पुरूफ देने का प्रस्तुत करने का प्रियास किया है प्रत्न किया है ठीक है आत्महत्या को परभा म्रत्य को वह जानता है यानिकि आत्म हत्यया का मतलब यहीं हुआ कि स्वयम से मतलब स्वयम से अपने आपका गला घोट लेना या फिर को मार लेना एक तरीके से माल लिजे फांसी आप लोग बहुत लोगा फांसी या फिर किसी डिप्रेशन में आके लोग क्या करते हैं कि किसी नदी में कूच जाते हैं किफी समधर भी कूच जाते हैं ठीक है या फिर किसी घर से नीचे कूच जाते हैं तो यह क्या हो गए एक प तब यह हुआ कि वो ऐसा महौल बना ले कि स्वेम से उसकी मरत्य हो जाए कि ठीक है तिसे एकजामपल के लिए आपको मैंने बता दिया कि किसी माली जे की दो चार मंजिल का घर है वहां से उपर से गिर जाना फासी लगा लेना किसी नदी में कूच जाना किसी नहर में कूच ज दीकाओं ये दुखाया कि अुख्त परिभासा से आत्मत्या की निम्ले विसेष्टाय में हैं एक ऊपर वाली परिभासा को देखते हुए तो पहला है कि आत्मत्या सोयम मरने वाले की क्रिया का अग्ति के प्रेडाम होती है तो सिंपल सी बात है है कि सव्यहम आप लोग अपनी आठ्मिध्या करेंगे तो स्वयम् मरने वाले क्रिया को मिले भाई पाफ दो मिलेगी ठीक है जिय mellan hai यह प्रशाश्चा पूरिबगे आपने क्रिया के पहले से ही जानता है मतलब कि हट में हत्या करना चाहा है वह पुर कर्रेंघ कर रहा है उसके यहां को पहले हैं जानता रहता हुआए तो सिंपल सी बात आप सुभी महाना क्वान पहले रहता हुए हिस घड़ी पी आ गये हम यह करने जा हो 550 ग्रहां एंग्वार अगली भार पिर से मरेंगए और बता ज्ञार पहले जानता है वह जानता है वह जो सबहुत कि अधर आत्महत्या पूर्व निष्चे पूर्वक जान बुचकर की जाने वाली आत्मघाती क्रिया का प्रड़ाम है इस अंतर में दुर्खीम ने आत्महत्या को एक समाजिक समाज में ये जियादा होता है समासे मतुष हो जानी करण सकते हैं अब यहां सब्सक्राइब करते हैं लोग तो उसके प्रकार बताना है तो उसके प्रकार बताना है तो पहला जो प्रकार है वह है अहम वादी आत्महत्या तो आहम वादी आत्महत्या में यह होता है कि समाज में अतिस्य व्यक्ता की इस्थित आत्महत्या की दर्में ब्रद्धी करती है यह अहम वादी आत्महत्या है दूसरी है पार्थो वादी आत्महत्या तिसमें यह है कि अत्यधिक समाजी करण की इस्थित में की जाने वाली आत्महत्या पार्थो वादी आत्महत्या कहलाती है तीसरी है आदर से हीन आत्महत्या इसमें समाज में नियम हिंता अकास्मिक परिवर्तन में निराफा की इस्थित में की गई आत्महत्या आदर से हीन आत्महत्या होती है कि हमारा जो है कि दूलाग का प्रोफिट होने वाला है अचानक से माली यह आपका प्रोफिट ना हो यह फिर आप कहीं जा रहे हैं और आप कहें माली आपका कोई बिजिनस करते हैं आपकी कोई गाड़ी है जो माल लेकर आ प्रोफिट हो जाए और पूरी तरह फें दूर्गणना ग्रस्त हो जाए पूरी तरह ठीक है तो क्या करेंगे उसके में बहुत लोग आकास्मिक परिवर्त अचानक से वह अपने लाइप को चेंज मतलब कर लेते हैं परिवर्तन कर लेते हैं और उस निरासा के कारण वह लोग लिए उत्तरदाई होती है ठीक है तो इस प्रकार लिखेंगे बाकि आप अपने उसाब भी प्रकार के बारे में लिख सकते कोई टेंसल लेनी वाली बाक नहीं बे आप फिक्र रही है और फिरी हैं आप लिख भी सकते हैं तो यह जो दोनों कोश्चन बताएं यह हंडर पर स कोईशन फशाएगा फशाएगा करीब 8-10 नमबर पक्के होने वाले आपके ठीक है इसलिए मैं इस पर थोड़ा टाइम दे आप लोगों तो अच्छे पढ़ लेंगे अच्छे समझ लेंगे तो आपको काफी हल्फ मिल जाएगी अगला प्रस्शन है कि समाजिक चिंतन पर तो समाजिक चिंतन से मतलब यह समाज के वि भिंड पहलू कहीं कभी लाव हुआ कभी आन हुआ कभी हम गये तो हमारा काम हुआ कभी नहीं हुआ कभी सुबह हुए तो सुबह यह काम क्या मतलब पहलु सम्मंधित सोच विचार अत्वा विचार धारा से इसका लंबा इतिहाव रहा है जो धिया जास सुनेंगे समाज साफ्तर विचे का उपचारिक उद्भो विकास 1834 में हुआ था इसलिए इससे पहले के चिंतन को हम समाजी क्षिंतन कहते हैं या पिर चिंतन कहा जाता है समाजिक चिंतन्यूम समाज साफ्ती चिंतन को समानार्थक रूप में प्रियोग किया जाता है समाज साफ्ते चिंतन आमूर्थ होता है या समाजिक जीवन समाजिक समस्याम समाज के अन्र पहलों से सम्मंदित होता है यानि कि समाज में जो लोग रहते हैं समस्चाय आती है और उसका निवारड भी होता है और लोग अपनी जो पहलु है उनका जीवन का वो चलता रहता है और ये सब चीज़े जो समस्चाय हैं ये समाज के अन्य पहलो से संबंधित होती हैं ठीक है समास सवाप्पे चिन्तन के इतिहासिएं बिकास के पांच स्छेडियों में भाजित की यह लि कि जो समास्वाप्त यह कि इतिहास जो भिकास हुत ढ़ года है कर सक्षेट भुछ नंब्र चॉत नंबढला मन दिकाली समाजिक चिन्तनoses नंबर री finals पूर्व आध़निक समाजिक चिंतन अथवा आध़निक समाजिक चिंतन और इसके प्रकार है और जसे तो पांच सेळिया जो कि मैने आको बताया और उसके बाद है कि आधनिक समाजिक चिंतन को बिक्सित करने में फ्रांसिसी क्रांट तथा और दोगी क्रांट के प्रेडाम सुरूप यूरोपीय समाज में हुए अमोल चूल परिवर्तन परत जो परिवर्तन हुए जो चेंजेस हुए हैं उनकी प्रमुक भूमिका रही है यद्यव भारत में समाजिक चिंतन की एक लंबी परंपरा रही है तथा आप समासाफ्ते चिंतन का बिधिवत प्रारंब उन्नीस से माना जाता है इस बात को ध्यान रखेंगे और यह हाई लेबल का कोईश्चन है प्रिच्छम्यानिक पूरी में जयता जाए लेकिन यह मैं आपको बताऊंगा यह प्रस्ण हमेशा नहीं आता कभी कदार रिपीट होता है तो आप इसको पढ़ लेंगे तो पलसी पाइंट रहेगा वाकि आप चाहिए तो ग्लोर भी कर सकते हैं अगला है कि वही संगत सिध्धान्द का आरंब कभी कोईश्चन ना कभी आता है कभी प्रस्ण में से उत्तर समझे संगर सिधान्द का मतब्लों समझते हैं हाड़ वर्क कठिन प्रस्ण सिध्धान्द का मतलब नियम कानून ठीक है आनि कि आप कोई चीज संगर्स कर रहें उसके क्या नियम हो सकते हैं वह आरभ कभव उसके बारे मताइए थीक ए तो चलिए उन बहुत ही बड़ी क्रांथी है और इसके बारे में मैंने वीडियो बना रखी आपने नहीं देखिए चैनल पर जाकर देशकते हैं और आप गूगल पर पढ़ सकते हैं और दोगी क्रांथ के बारे महात्पूर्ण परशने परिच्छामाने के इससे भी वह फारे चांसे थे ठी की थी और श्के साथ बिग्यान और टक्निकी के पाव भी जम गए थे यहलANC कि जूठी है और जो टेकनलोजी ऊचकी थे आरहे थी जसाइंस रोध सॉध किये को वह जाहते है छो झोड़ जाते हैं कि यह की यह पुरत हुआ और तक्निकि को के पहले हैं सबहुंए मैं पहले चोटे चोटे-शोटे की पैड़ वाले मुबाइल थे लेकिन वो तकनीकी की वज़ा टेक्नलोजिक वरसे आज देखे बड़े-बड़े मुबाइल हो गये हैं जो कि हर चीज मुबाइल पर किया जा सकता है तो इस सभी को सभी लाब उसे प्राप्त हो जाए इन अवस्यक्ताओं को किफी तरह टाला नह बिज्ञानवत तकनीकी और मोड़ा कि वजिया कहा कि विज्ञान और तकनीकी बहुत जरूरे चीज है और इन्हीं को पूरा अपना रुख जो है लिए जृषा हो मुड़ दी ठीक है और इस अताबदी में यह समझ जाने लगा कि यह बिज्ञान को अपनाया जाता है तो सम समाज बिध्यान के अध्धिन की बिधियां बिध्यानिक होंगी और उन्हें हर तरब से फ्रोसेमंद होना चाहिए इस यूग के समाज बिध्यानिकों में जिनमें टौनीज दुर्खीम पैरेटो आदी हैं सभी ने बिध्यानिक पद्धियोतियों को अपना है मतलब कि इन्हो समाज साफ्त्री थे यह भी बिध्यानिक पद्धित को अपनाएं तो इस प्रिकार लिखेंगे संगर सिध्धान्त के बारे में प्रारम के बारे में ठीक है सिंबल से परच्चे था कोई हाड नहीं था और अगला कोश्चन जो आप सभी क्यान समस्त आने वाला हाड लेवल क का परिच्चा में आएगा ही आएगा याद रखेंगे काम्टे के काम्टे प्रमग समास साफ्त्री है याद रखेंगे तो काम्टे फिरोडे कोश्चन आएंगे इड़ाएंगे आप सभी को इच्छा में तो काम्टे के प्रतच्च्वादी परिभासा बताईए यह हमें इस है ठीक है और वहीं पर बोगाड सुन बहुत दिवान है इसमा साफ्तरी इन्होंने कहा है यह प्रतित च्वाद संसार को देखने का एक बहुत धिक तरीका है उनका विचार है कि मस्तिष्ट की घटनाओं को होलोकन और वर्गी करण पर केंदित करना चाहिए अपेच्छाक्रत बिर्थ में घटनाओं के कान तलास करना और उन्हें जिम्मेदा ठहराना यह कहा है ठीक है बोगाड सुने यह भी मतलब कि दो इसके काम ठीक प्रतित च्वाद जो है इनके दो परिवासा है फिर चैल्ड के अनुसार है एक बोगाड सर्स के अनुसार है दोनों को दोने महत महत पोते हैं तेयार करने काफी मेंनिät ठीक है और यहां पर उब्रपलप के लिए भी वाख के के लिए भी जानी जाती है फ्रांच कि भूखी जंता जब खाना मांगने के लिए महाल के सामने कर्ठी हुई तो महराणी ने कहा था कि यदी हमारे पास ब्रेड नहीं तो के क्क लो ठीक है तो यह जो उत्तर है यह वाला यह वाला फ्रांस की एकरांस पर जोड़ा इसको आप लोग अभी इग्नोर करेंगे लेकिन कैसे प्रवाइड करेंगे कहां पढ़ देंगे यह भी हम आपको बता रहे हैं ठीक है आगला पर यह पूर्ण के समय यूरूप यह जो दफ़ा थी कंडिसन भी वह कहती उसके बारे मताई विया तो प्रांस की क्रांथ बहुत या पॉड़ी क्रांथ है और इफ़े उड़ा को स्टन अंडर परसंट आए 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 गा तिस बात को ध्यान लखेंगे जब फ्रांस की क्रांथ की जब समय था जब फ्रांस के किनान थे हो रही थी उस समय यूरोप में छोटे बड़े अनेक राज थे यानि कि छोटे भी राज थे बड़े भी राज थे तथा उनकी प्रसासन सम्मंध्य बेवस्था अलग थी यानि कि भाई जैसे कि अपने भारत देश में बहुत सारे राज लोग रहते हैं किसी में कब रहते हैं कहीं पर ज्यादा कम यहीं किसी राज है कि przedstawat Rechtsafuna में सब जगे के तो गवरंप्रेंट के भई जो नियम कानून थे वेंस्था थी वो सब अलग अलग थे ठीक है बही कहीं पर मालिज्जे की कोई हुज ना आती है कहीं कहीं पर साथन है कि लिए नग है ठीक है उनको कहीं पर साइकल दी जाती है तिन कहीं कहीं कोई गवर्रमेंट है वो जो इलक्टानिक वाले रिक्साज तीक है जो एक तरीके से बाइक की तरहा रहती है चार्ज होती हो और बिना मतलब की पैर के मदद से वह जो उनके पास अपल लिए उसके बाद वो अपना 100-200 किलोमीटर जो चलती हो चलेगे तो मतब अलग-अलग सभी राजी की अलग-अलग ब्युस्ता है ठीक है उस समय यूरोप में एकता का भाव था किस चीज का एकता का मतब की लोगों के अंदर एकता थी ही नहीं ठीक है उसकी चीज का बहुत ही एक तरीके से बात कर सकते हैं आप सभी कि एकता थी ही नहीं ठीक है एक दूसरे में और 1789 में इंगलेंड एक प्रथम श्रेडिका बेपारिक और आपनिवेशिक समराज था ठीक है बेपारिक मतब बेपार करने वाला आपनिवासिक का मतलब क्लभ कि कोई कोई चीज में शेटर अंकल्प के साथ फ्रांस सिस्री क्रांति का सामना किया तो यह किया उसने जाज तृतियर आ जाने तो करांति के समय इटली का नाम कोई राश्ट नहीं था तो इस समय इटली नाम का कोई राष्ट नहीं था या मात्र भगोलिक अभिब्यक्त थी यदिप इटली का अतीत ठीक है देदी पेमान था परंत उसकी महांता की पुना प्राप्त दूर थी जर्मनी में 360 से भी अधिक छोटे-छोटे राज थी इतने 360 से भी अधिक छोटे-छोटे राज थे जिन्हें सीधे पवित्र रोमन समराज से अधिकार प्राप्त क्या थे अधिकार प्राप्त थे हैप्स वर्ग वंस आश्टेरिया में सासन कर रहा था यहां राज्यों नसलों और भासाओं का बिशित्र मिलन था प्राया या फिर प्रसासन थी कि ततकाले समय में सही आर्थों में राश्ट कहा जा सकता था यहां होविन जोरनर वंस का साफन था यूरूप महाद्यूप में रूस का राज सरवधिक विस्तित था यानि कि बहुत ही बड़ा था ठीक है यहां का समाज ग्रीक चर्च का साथ कि निए प्रभाव ठायानि कि उनका महौल था पूरा तो अगला प्रस्ट नहीं कि और दोगे क्रांथ कब हुई इसके बारे में ब्याक्या की जी भी महाद्यक कॉंट प्रस्टन हाई लेबल का है और दोगे क्रांथ यह जो फ्रांस की क्रांथ है बहुत ही टॉप 1760 इस भी के आज पास ब्रिट्रेंस से प्रारम हुई थी कहां से 1760 1758 यह एक्जेक्ट नहीं है ठीक है बहुत सारे बिद्वान बहुत सारे जो हमारे साइंटिस्ट हैं और बहुत सारे जो कभी हो अलग-अलग देट मानते हैं तो आप लोग यह मत सूचे कि नहीं तो कह दिया 1760 1760 ही है आप अलग-अलग अपने अपने अंसार आप लोग इंटरनेट पर सर्च कर लीजेगा गूगल पर देख लीजेगा बुक में देख लीजेगा मेरे 1760 है पिरहाल जो बताया गया है ठीक है इसी के आज पास मतलब एक-दो साल आगे पीछे हो सकता क्योंकि आज पा प्रारम होई तो यहाँ पर दो प्रस्टियों के उत्तर हो रहें अतलग-धुत्रे वाले पहला तो किस शिभी में प्र्रारम हुई दूसरा कहां से प्रारम हुई तो सिंपल सा उत्तर 1760 में हुई कहां सो हुई बैटेयन से हुई ठीक यहां पर अगला पॉइंट है कि इससे पहले इंगलेट था अन्य यूरूपिये देशों के पस्चात अन्य महादीपयों में भी लोगों के समाजिक और आर्थिक जीवन में जवज़से परिवर्था ना है समाजिक जीवन का मतलब आप लोग समाज समाज की समझते हैं रीत रिवाज ठीक है रहन सहन खान पियन ठीक है और प्लस जातिवाद तो यह आजाएगा समाजिक और आर्थिक में आप लोग समझते हैं कि फैनेंशल वाली चीज़े ठीक है रूपिय पैसे वाली ठीक है मालीजे आपकी दोकरी जो ठीक है अच्छी काफी थी और उसमें 12,000 मिले लगा यह फिर आर्थिक इस्तिक खराब हुई तो दस बिल्दा था वहां पर काम नहीं आया तो आपको आठी साथ मिले लगा तो मतलब कि समाजिक और आर्थिक जीवन में जबर्जस्त चेंजस आए यूरोप में विशेशकर इंग्लेंड द्वारा ने छेत्रों की क्या था यूरोप में विशेशकर इंग्लेंड द्वारा ने छेत्रों की खोज वह इसके साथ साथ बैपारियों बड़िज में ब्रद्धी हुई तथा सहरों में विकास होने के करण चीजों की मांग बढ़ने लगी कपड़ा जैसे परंप्रागत उभोकता वस्तों का निर विजाइन थी वो घर पे ही घरेलू अफ्तर पर की जाती थी ठीक है लेकिन जब धीरे दीरे जब क्रांट याई तो इसमें बहुत सारा विकास हुआ ठीक है बेपार के चीट में बिजनेस बढ़ बढ़ा होने लगा ठीक है लोगों का और जो बिजनेस की मतलब सेलिंग करत तब यह हो रहा एक्जामपल के रुप में पहले आपके खेत कैफे जोते जाते थे बैलों के द्वारा जोते थे ठीक है उसके बाद आप लोग देखते हैं कि ट्रक्टर के माधम से ने कि उसमें कई सारे के माधम से फार आ गए ठीक है तो वह तरीके सावजार होगे बागी बेगे हो गये मैं वी और उसके बाद जिन से ब्यापक पैमाने पर वस्तुमें तैयार हो सकती थी याई ब्यापक पैमाने के मतब हुआ एक जिसा बेपार के मतब कि कम से मीडियम पैस से ठीक है और 1760 में 1760 अठार्सो तीस के बीच आवजारों तक्निकी और उत्पादन के प्रबंद में कोई नए विश्कार हुए जिन से उत्पादन की फैक्टरी प्रणाली आफ्चित में आई इस प्रकार उत्पादन में समानत वादी प्रणाली के रिथान पर पूंजी वादी कर रहे हैं उभर का सामने आया जिसने और दोगी प्रणाली को नियंत्रित किया समाज में हाथ से बने यह फिर हाथ से बनी वस्तों का पुराना यूग शमाप तो हो गया और यंत्र निर्मित वस्तों ने यूग की पहचान बनी यानि कि जो घर में पहले की जो कढ़ाई यानि कि हाथों से बनते थी लेकिन यह जो यूग था वो पूरी तरह फे जो क्रांती आई ठीक है और दोगिकरन इसने पूरा का पुरा इस यूग को समाप्त कर दिया उफ ने एक नए यूग का निरमाण करह जोकी आर्टो में आतोमेटिक वाला ठीक है मसीन वाला मसीन री अधिक उत्पादन या फिर अधिक वस्तों का निर्माड मशीनों के द्वारा किया जाने लगा तो वहीं बताया जा रहा और यंत्र निर्मित बफ्ते नय यूग की पहचान मनी यानिकि नया यूग आ गया और जो यंत्र थे ठीक है उसमें बढ़ होते ही देखने कम समय में त लग के होने वाले तो अच्छे से देख लीजिएगा प्रीडियाप आपको वर्ट सब्सक्राइड हो जाएगी और और भी कुश्चिन हम आपको प्रवाइड कराएंगे जेहन्द अ प्रवाइड प्रश्वाँ